Ownership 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 का हिंदी अर्थ होता है मालिकी या स्मामित्व आए दोस्तों आज हम इस वर्ट को समझेंगे कुछ अग्जेंपल के साथ Number 1 The shop has changed ownership several times इसका हिंदी अर्थ होता है दुकान ने कई बार स्मामित्व बदला है इसी तरह दूसरा एक्जेंपल है हमारा The ownership of the painting remains unclear इसका हिंदी अर्थ होता है पेंटिंग का स्वामित्व अस्पष्ट है इसी तरह तीसरा और आकरी एक्जेंपल है हमारा The house is under new ownership इसका हिंदी अर्थ होता है घर ने स्वामित्व में है तो दोस्तों उमीद करता हूँ इन इक्जेंपल के माध्यम से ownership का हिंदी अर्थ काफी अच्छे समझ गयोंगे तो दोस्तों ऐसे ही इंग्रेजी शब्दों को हिंदी में समझने के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं धन्यबात